सो गाइस, अगर आप लोग मैसेंजर में किसी का भी वॉइस कॉल हो या फिर वीडियो कॉल हो उसे बंद करना चाहते हैं तो कैसे आप लोग बंद करेंगे, इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग अपना मैसेंजर ओपन करेंगे। तो मैसेंजर में आप लोग अगर मैसेंजर की सेटिंग्स पे भी जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि हमें यहाँ पे कहीं पर भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता जिससे हम वॉइस कॉल हो या फिर वीडियो कॉल हो उसे बंद कर पाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना होगा। अब सेटिंग्स ओपन करने के बाद आप लोगों को जाना होगा अपने फ़ोन में ऐप्स की सेटिंग्स पे। आप लोग के फ़ोन में पूरी की पूरी एप्लीकेशन शो करेगी, तो हम सिंपली यहाँ पे मैसेंजर ला लेते हैं। ये मैसेंजर आ चुका है हमारा, इस पर हम क्लिक करेंगे। सबसे पहला तरीका, आप लोग को नोटिफिकेशंस पे क्लिक करना पड़ेगा। देन यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा कॉल्स का कैटेगरी में, तो आप लोग को कॉल्स का नोटिफिकेशन को ऑफ कर देना होगा। और यहाँ पे देखिए एक्टिविटी इंडिकेटर्स में आप लोग का इनकमिंग कॉल्स हो इसे भी ऑफ कर देना होगा। आउटगोइंग सर्विस आप लोग इसे ऑफ ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है। कॉल इन प्रोग्रेस आप लोग इसको बंद कर देना होगा। तो ये जो तीन नोटिफिकेशंस रहती है आप लोग को सिंपली इन्हें बंद कर देना होगा। देन उसके बाद आप लोग को बैक करना होगा। उसके बाद हम क्लिक करेंगे परमिशंस पे, और यहाँ पे जो है आप लोगों को जो आप लोग का कॉल लॉग्स का परमिशन होता है, जैसे कि यहाँ पे हमने ऑलरेडी नहीं दिया है, और तो यहाँ पे आप लोग को जो टेलीफोन का परमिशन रहता है, कॉल लॉग्स नहीं दिया यहाँ पे, टेलीफोन का जो परमिशन रहता है आप लोग को उसे सिंपली डिनाई कर देना है। ठीक है, आप लोग जैसे उसको डिनाई कर देंगे और आप लोग का कॉन्टैक्ट का परमिशन आप लोग को डिनाई कर देना होगा। ओके, उसके बाद आप लोग को एसएमएस का भी परमिशन डिनाई कर देना होगा। तो ये जो परमिशंस रहती है उन्हें डिनाई कर देना आप लोग को। तो आप लोग ये सब सेटअप करेंगे तो आप लोग को कोई भी वॉइस कॉल नहीं आएगा, ना ही कोई वीडियो कॉल आएगा। ओके, तो इस तरीके से आप लोग अपने मैसेंजर में वॉइस कॉल हो या फिर वीडियो कॉल हो उसे बंद कर सकते हैं। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.